Hello friends, welcome to our YouTube channel study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम नागपुरी भाषा पेपर 2 के लिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द को देखेंगे, जिसे नागपुरी में कहेंगे ढेर शब्द कर एगो शब्द। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कौन कौन से शब्द हैं। उ भुइयाँ जेकर में कुछो नी उपजेला, वैसा जमीन जिसमें कुछ नहीं पैदा होता है, कुछ नहीं उपजता है, उसको क्या कहते हैं नागपुरी में? उसर कहते हैं, उसर जमीन। लेवे देवे के बात यानी कि लेन देने की बात को क्या कहते हैं? कचिया पैसा का बात कहते हैं, यानी कि लेन देन का बात। जेकर बिहा नहीं होए है यानी कि जिसका विवाह नहीं हुआ है उसको क्या कहेंगे? कुंवार कहेंगे। जे लुगा नी पिंधल गेलक है यानी कि जो कपड़ा है नहीं पहना गया है उसको क्या कहेंगे? नावा लुगा, लुगा यानी कि कपड़ा। जे दूसर पहे ढेस लगाएला यानी कि जो दूसरों पर आरोप लगाता है, आरोप मरता है, उसको क्या कहेंगे? ढेसाहा। और ये स्त्री रहेगी अगर जो दूसरों पर आरोप लगाती है तो क्या कहेंगे? ढेसाही कहेंगे, उसमें फिर ढेसाही हो जाएगा। जेकर काया थुलथुल है यानी कि जिसका शरीर एकदम मोटा है, थुलथुला है, तो उसको क्या कहते हैं? मोटका कहते हैं। हिने हुने छिटाल है, इधर उधर बिखरा पड़ा हुआ उसको क्या कहते हैं? छितराल है या छित्तीछान है। अगला है जे एगो आँख है, जेकर एगो आँख है, जिसका एक आँख है उसको क्या कहते हैं? काना कहते हैं। अगला है जे गाय दूध देवेला यानी कि जो गाय दूध देती है उसको क्या कहेंगे? दुधायर कहेंगे, दुधायर गाय। जेकर मुड़े चूल नख है यानी कि जिसके माथे पर सर पर बाल नहीं है उसको क्या कहेंगे? मुड़रा या मुड़ला भी कहते हैं नागपुरी में। जेकर आगे दने कर चूल नख है यानी कि जिसका आगे तरफ का बाल नहीं है उसको क्या कहेंगे? चाणील कहेंगे, चाणील। जिसका आगे तरफ बाल नहीं है उसको क्या कहेंगे? चाणील कहेंगे। अगला है जे गरु कर कुबड़ निकल जाएला उसको क्या कहेंगे? कुबड़ा कहेंगे, यानी कि जिस बैल का कुबड़ निकल जाता है उसको क्या कहते हैं? कुबड़ा कहते हैं। खेतक धायरे गढ़ा जेकर में पानी रहे है यानी खेत के किनारे का गड्ढा या बीच में भी रहता है और उसमें पानी जमा रहता है उसको क्या कहते हैं? डाड़ी। सात भाई एक बहन में ये शब्द आपको मिला होगा, डाड़ी। जहाँ बिहा होएला, जहाँ विवाह होता है उसको क्या कहते हैं? मड़वा कहते हैं नागपुरी में। जे गरु छगरी चराएला, जो गाय बैल बकरी चराता है उसको क्या कहते हैं? चरवाहा कहते हैं। जे पोड़ गेलक है यानी कि जो जल गया है उसको क्या कहेंगे? पोड़ल कहेंगे, पोड़ल या जरल कहते हैं। जेकर आगा धारदार हो यानी कि जिसका आगा यानी कि मुंह धारदार हो उसको चौक कहते हैं, चौक यानी कि नुकीला।
जेकर स्वाद पानी जैसन लागेला, यानी कि जिसका स्वाद पानी जैसा लगता है उसको क्या कहेंगे? पैनसोर। घर बाढ़ल कर बादे जे ठुराएला, यानी कि घर को बाढ़ने के बाद, झाड़ू लगाने के बाद जो जमा होता है उसको क्या कहते हैं? बढ़ना कहते हैं। अगला है जेकर माए बाप मर गए हैं, यानी कि जिसका माँ बाप मर गया है उसको क्या कहेंगे? टूअर कहेंगे। जे लाल रंग कर होवेला, जो लाल रंग का होता है, नागपुरी में उसको क्या कहेंगे? ललहुन। जे जनाना चरचर बोलेला, यानी कि जो स्त्री ज़्यादा बोलती है, ज़्यादा तीखा बोलती है या बहुत ज़्यादा बोलती है उसको चेरचेरी बोल कहते हैं। झगड़ा करे वाला मर्द, यानी कि लड़ाई करने वाला जो मर्द है, पुरुष है, उसको क्या कहेंगे? झगड़ाहा कहेंगे। झगड़ा करने वाली जनी, यानी कि लड़ाई या झगड़ा करने वाली स्त्री को क्या कहेंगे? झगड़ाही, नागपुरी में झगड़ाही कहेंगे। जे जनाना नाच गान करेला, यानी कि जो स्त्री नाच गान करती है उसको क्या कहेंगे? नचनी कहते हैं नागपुरी में। और जे जनाना कर भेष में नाचे को वाला मर्द, यानी जनाना कर भेष में, यानी कि स्त्री के वेश में जो नाचने वाला पुरुष होता है उसको क्या कहते हैं? नटुआ। नटुआ एक नृत्य भी होता है, आप पढ़े होंगे, जिसमें पुरुष स्त्री का वेश धारण करके नृत्य करता है। खेत टाँड़ में हर चलाएला, यानी कि खेत टाँड़ में जो हर चलाता है उसको क्या कहते हैं? हरवाहा। हल चलाने वाले को क्या कहेंगे? हरवाहा। जे एखन कर तोड़ल या बनाल है, यानी कि जो अभी का तोड़ा हुआ या बनाया हुआ है, यानी कि जो तुरंत का बनाया हुआ है, तत्काल का, उसको क्या कहेंगे? टटका कहेंगे नागपुरी में। जे घर में घुसल रहेला, यानी कि जो घर में घुसा रहता है उसको क्या कहते हैं? अगर पुरुष रहेगा तो घर घुसना कहेंगे और स्त्री रहेगी तो घर घुसनी कहेंगे। जे मन मनक बात मने में रखेला, जो मन का बात मन में ही रखता है, अगर पुरुष है तो गुमन मुहा कहेंगे, और जो स्त्री मन का बात मन में ही रखती है उसको गुमन मोही कहेंगे। जे एकदमे मैलाल रहेला, यानी कि जो एकदम गंदा रहता है उसको क्या कहेंगे? गंदलाहा कहते हैं। जे गछ मर रहत होय, यानी कि जो पेड़ मरने के आसन पे है, यानी कि उसको क्या कहेंगे? मरुआल कहेंगे। मरुआल के मतलब मुरझाया हुआ, मुरझाया हुआ को नागपुरी में मरुआल कहते हैं। जेकर ठन कुछो नखे, यानी कि जिसके पास कुछ नहीं है उसको क्या कहेंगे? कंगाल। गांव का बड़ा आदमी, गांव का बड़ा आदमी को जिम्मेदार कहते हैं। जे आदमी कुछो नहीं बुझेला उसको क्या कहते हैं? बेलूरा भी कहते हैं, गंवार भी कहते हैं। जो व्यक्ति कुछ नहीं समझता है उसको बेलूरा, गंवार कहते हैं। जे एकदमे करिया है, जो बिल्कुल काला है उसको क्या कहेंगे नागपुरी में? भुजंग करिया, भुजंग करिया कहेंगे। जोन ठीना गोबर जमा करल जाएला, यानी कि जहाँ गोबर को इकट्ठा किया जाता है उसको क्या कहते हैं? गोबर गाढ़ा या मैंद गाढ़ा भी कहते हैं हम लोग।
जोन ठिन नहाल जाएला यानी कि जहाँ नहाया जाता है उसको क्या कहेंगे? घाट कहते हैं। जहाँ जे ठिन धान मिसल जाएला यानी कि जहाँ धान को पुआल से अलग किया जाता है उसको खरिहान यानी कि हिंदी में खलिहान कहते हैं, नागपुरी में खरिहान कहते हैं। अगला है बारी के ओगरे खातिर ऊंच घर यानी कि खेतों की रखवाली के लिए एक ऊंचा मकान बनाया जाता है जिसे मचान भी कहते हैं, उसको नागपुरी में माचा कहते हैं। पोरा से बनल अन्न रखे वाला वसुत यानी कि पुआल से एक बनाया जाता है अनाज रखने के लिए बर्तन, बड़ा सा जगह होता है उसको मोरहा कहते हैं या डिमनी कहते हैं, उसमें ज़्यादातर धान चावल रखा जाता है। बांस कर बनाल अन्न रखे वाला वस्तु, बांस का बनाया बीन के बनाया जाता है अन्न रखने के लिए, उसको क्या कहते हैं? दौरा, खांचा और ओड़िया भी कहते हैं, ओड़िया भी नागपुरी में कहते हैं। जोन ठिन मोरल आदमी मन के पोड़ाल गाड़ल जाएला, ऐसा जगह जहाँ मरा हुआ आदमी को क्या करा किया जाता है, जलाया जाता है या दफन किया जाता है, उसको क्या कहते हैं? मुर्दा घाट या शमशान घाट। गांव कर देवता, गांव कर देवता को गांव देवता कहते हैं और गांव की देवताइन को क्या कहेंगे? गांव देवती, यानी कि गांव की देवती को क्या कहा जाता है? गांव देवती कह, कहा जाता है। गांव कर पूजा ठाव, गांव का जो पूजा स्थान होता है उसको मड़ई कहते हैं। आगे है घर कर बाहरे जोन ठिना पानी चुएला यानी कि घर के बाहर दीवार के पास जो पानी गिरता है, जहाँ छत का पानी गिरता है उसको नागपुरी में ओहारी कहते हैं। जे घर कर छाइन छारेला यानी कि जो घर को का खपड़ा ठीक करता है उसको क्या कहते हैं? छाइन छरिया या छाइन छरवा कहते हैं। जे माटी कोड़ेला यानी कि जो मिट्टी काटता है कोड़ता है उसको कमिया कहते हैं। कमियां बहुत सारे लोगों को कहते हैं, तो मतलब कि जो भी काम करता है दिनचर्या वाला दिन भर का उसको कमियां कहते हैं। वो काम कुछ भी हो सकता है। जे झाड़ भूख फूक करेला, जो झाड़ फूक करता है उसको क्या कहते हैं? भगत, ओझा या गुनी कहते हैं। जे जनी झाड़ फूक करेला यानी कि जो स्त्री झाड़ फूक करती है उसको क्या कहेंगे? भगताइन कहेंगे या ओझाइन कहेंगे। घर में पूजा पाठ करवाए वाला यानी कि घर में जो पूजा पाठ करवाता है उसको क्या कहते हैं? ब्राह्मण कहते हैं। परब त्योहार में नोह काटे वाला, परब त्योहार में नाखून काटने वाला को क्या कहते हैं? नौआ कहते हैं। ये बाल उल भी काटता है नौआ गांव में, या कोई मरता है उस समय भी नौआ को बुलाया जाता है और नाखून काटा जाता है और बाल पूरा मुंडन किया जाता है। दूसर कर पैसा कौड़ी उधरा देवे वाला को क्या कहते हैं? दूसरों को पैसा उधार देने वाला को महाजन कहते हैं। जे कर्जा में डूबल है यानी कि जो कर्ज में डूबा हुआ है उसको क्या कहेंगे नागपुरी में? ऋण खौका कहेंगे या कर्जदार कहेंगे, कर्जदार।
खूब गायक बजायक वाला यानी कि खूब गाने बजाने वाला, थोड़ा रंगीला आदमी जिसको बोलते हैं, रईसका कहते हैं नागपुरी में उसको। खूब गाना बजाने वाला आदमी को रईसका कहते हैं, बहुत ही शौकिया गाने बजाने का रहता है। खूबे गोठियाक वाला आदमी, गोठियाना यानी कि बात करना, मैंने बताया था। अधिक बोलने वाला आदमी को क्या कहते हैं? बकबकिया कहते हैं। जे धान रोपेला यानी कि जो धान रोपता है उसको क्या कहते हैं? रोपनी। नली कर पानी से सड़ल माटी, नाली से जो के पानी से जो मिट्टी सड़ जाता है उसको कादो कहते हैं। कादो सिर्फ सड़ा हुआ मिट्टी को नहीं कहते हैं, खेत में भी कादो होता है, जो कि धान या खेती करने के समय पानी और मिट्टी जब मिल जाता है, खूब गीला रहता है, उसको भी कादो कहते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल STUDY PRE QUESTION को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.